हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका बेयर, आप सबका स्वागत करता हूं मेरे चैनल में जिसका नाम है इन्फो बेयर। दोस्तों, हमेशा यही कोशिश रहती है हमारी कि आपको इंफॉर्मेशन दी जाए, हर एक एरिया से कोशिश करते हैं आप के नॉलेज में हम लोग एडअप करते रहे, आपको कुछ ना कुछ सिखाते रहे और हर दिन चलते चलते कुछ ना कुछ मार्केट की न्यूज़ आपको देते रहे, जिसके आपके जो डिसीजन लेने की पावर है वो बढ़ती रहे। आज ऐसी कुछ चीज़ें लेकर के आया हूँ दोस्तों, मैं लेकर के आज आया हूँ पांच ऐसे बड़े शेयर्स जो आपको इस टाइम खरीदने चाहिए या फिर आने वाला जो डिप है, जैसे कि सब एक्सपर्ट्स बात कर रहे हैं कि बहुत ही जल्द एक करेक्शन आएगा मार्केट में, तो करेक्शन में आप इन शेयर्स को बाय कर सकते हो। मैं क्यों इन शेयर्स की बात कर रहा हूँ, क्यों इतने बड़े शेयर्स खरीदने के लिए मैं आपको बोल रहा हूँ, उसके बारे में भी मैं आपसे बात करूंगा। स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे इस शेयर वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं हमारे पहले शेयर से। मेरी पहली चॉइस है जो मेरा आ, मैंने खुद इस शेयर को लेकर के रखा हुआ है, मेरा one of the favourite share है ये आयशर मोटर्स। आयशर मोटर्स आपको सबको पता है एक मार्केट लीडर है इंडस्ट्री में, और ये एनफील्ड अगर आप जानते हो रॉयल एनफील्ड के बारे में, तो उसकी ये पेरेंट कंपनी है। ये कंपनी बड़े बड़े ट्रक्स बनाती है, काफ़ी सारे ट्रैक्टर्स भी इस कंपनी के आते हैं, मोटरसाइकिल्स भी है, तो काफ़ी वाइड बिजनेस है और काफ़ी वेल नोन ब्रांड भी है ये एक चीज़। अब मैं आपको बताऊंगा कि ये शेयर मैं क्यों लेने को बोल रहा हूँ और ये क्यों आ, एक टाइम है ये शेयर लेने का। ये शेयर बार बार नहीं मिलता है ऐसे शेयर, तो मैं आपको क्यों सजेस्ट कर रहा हूँ आयशर मोटर लेने के लिए, वो भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए, आज की प्राइस है शेयर की लगभग साढ़े उन्नीस हजार रुपया, सौ रुपये से शेयर बढ़ा है। शेयर की अगर बात करेंगे दोस्तों तो देखिए मार्केट कैपिटल बहुत ही बढ़िया है, फिफ्टी फोर थाउजेंड का मार्केट कैपिटल है, लेकिन पी सिर्फ ट्वेंटी सेवन ही है। जो मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि पी जो है एक तो बीस होना चाहिए, बीस के अंदर होना चाहिए, या तो लगभग बीस के पास होना चाहिए। जैसे कि इसका पी है सिर्फ सत्ताईस रुपया और आप बुक वैल्यू देखेंगे तो वो लगभग तीन हजार के आसपास है, यानी कंपनी में बहुत ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिला है। ईपीएस भी अगर देखेंगे तो पी के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा है, जो कि छः सौ सत्तानवे रुपये का पी है, बहुत बड़ा पी है ये भी, माफी है, बहुत बड़ा ईपीएस है। फेस वैल्यू भी दस रुपया है। और एक बात करेंगे तो यहाँ पे आ, बात करेंगे फेस वैल्यू की तो दस रुपये का फेस वैल्यू है। और मार्केट में न्यूज़ है बहुत ही जल्द जो है इनकी स्प्लिट होने वाली है, तो कहीं ना कहीं पे ये शेयर का बेनिफिट आपको होगा। और शेयर की बात करेंगे तो शेयर का मैं आपको हाई दिखाना चाहता हूँ। देखिए इसका ग्राफ देखिए, ये शेयर जनरली ट्रेड करता है चौबीस पच्चीस हजार के रेंज में, वही शेयर आपको अभी मिल रहा है उन्नीस हजार पे। मैं बोल रहा हूँ मार्केट में एक करेक्शन आने वाला है, तो वो करेक्शन अगर आप यहाँ तक यानी सोलह हजार की रेंज में भी एक्सपेक्ट कर सकते हो दो तीन हजार के डिप के साथ, तो ये बहुत बड़ी एक चांस अपॉर्चुनिटी हो जाएगी आपके लिए इसको परचेस करने की, क्योंकि रहने वाला जो गैप है वो अगर आप कंसीडर भी करते हो मार्केट लेवल से तो भी पाँच छः हज़ार रुपये का प्रॉफिट आप पर शेयर तो निकाल ही लोगे। और अगर ये शेयर स्प्लिट हो जाता है इस पीरियड ऑफ टाइम में तो एक का दस इस टाइप की ऑफर उन्होंने मार्केट में लेकर के रखी हुई है। देखते बनते कब स्प्लिट होता है, बट अगर ये स्प्लिट हो जाता है दोस्तों तो बहुत ही बड़ा बेनिफिट यहाँ पे मिल सकता है आपको। ये था आयशर मोटर के बारे में। दूसरा शेयर की बात करते हैं दोस्तों, दूसरा मेरा शेयर है बॉश। बॉश मैंने दो तीन दिन पहले लेकर के रखा हुआ है, डेढ़ हज़ार का ऑलरेडी प्रॉफिट मैं कमा चुका हूँ। यहाँ पे देखिए आप, ये बॉश जो है ये बेसिकली बोल सकते हो आप ऑटोमोटिव इंडस्ट्री के जो स्पेयर पार्ट्स होते हैं इंजन से रिलेटेड वो करते हैं। और जैसे कि मदरसन सुमी है उसी तरह के बिजनेस में बॉश भी है, बट बॉश का बिजनेस है काफ़ी बेहतर है, मदरसन सुमी से काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है। और प्राइस की बात करेंगे तो बहुत ही हेल्दी प्राइस यहाँ पे दिखाई देगा अगर आप बॉश की बात करेंगे। देखिए बॉश का प्राइस आपको आज दिखाई दे रहा है तेरह हज़ार चार सौ ग्यारह रुपया, एक सौ सत्रह रुपये का डीप है। और कल की बात, कल परसों की बात अगर देखोगे तो एक बहुत बड़ा हाई आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। शेयर ने अपना लो दिया था साढ़े सात हज़ार, शेयर जा सकता है हाई टू हाई सत्रह हज़ार का पॉसिबिलिटी है। तो अभी चढ़े हुए मार्केट में भी आपको चार हज़ार का बेनिफिट के एक्सपेक्टेशन आप रख रहे हो, या अगर मैं बोलूँ करेक्शन के बाद ये शेयर और दो तीन हज़ार रुपये नीचे भी आ जाता है तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी हमारे यहाँ पे देखने को मिल सकती है। मार्केट कैपिटल बहुत ही बेहतरीन है दोस्तों, चालीस हज़ार का मार्केट कैपिटल है, पी साठ के आसपास है, थोड़ा सा महंगा शेयर है। ईपीएस के मुकाबले जैसे कि आयशर मोटर की बात कर रहे थे तो उसके मुकाबले इसका ईपीएस भी कम है और पीई भी थोड़ा ज़्यादा है। फेस वैल्यू यहाँ पे दस रुपये का है, लेकिन बुक वैल्यू देखोगे तो दोस्तों तीन हज़ार एक सौ बयालीस रुपये का है। काफ़ी इंटरेस्टिंग शेयर है दोस्तों, आने वाले टाइम में आपको बेहतरीन रिटर्न ये दे सकता है। कभी भी बड़े शेयर्स एवरी करेक्शन पे खरीदने चाहिए, क्योंकि ये जो शेयर्स होते हैं ये वो शेयर्स होते हैं जो हमें बेहतरीन रिटर्न देने की कैपेसिटी भी रखते हैं और साथ में हमारा फंड जो है वो भी सेफ रखते हैं। तीसरा शेयर मैं लेकर के आया हूँ दोस्तों श्री सीमेंट के बारे में। श्री सीमेंट देखिए इंडिया की एक लीडिंग सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, बहुत बड़ा ब्रांड है। अब इनकी बात करेंगे दोस्तों तो इनके फाइनेंस भी देख, फाइनेंशियल्स भी देख लेते हैं।
बाईस हज़ार आठ सौ पे यानी लगभग तेईस हज़ार पे शेयर ट्रेड कर रहा है। साढ़े तीन सौ की हाइक ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं डे हाइक में। जो लो था वो पंद्रह हज़ार तक शेयर गिर चुका था लास्ट करेक्शन में। अभी का अगर करेक्शन होता है शेयर्स में तो लगभग हम लोग तीन से चार हज़ार तक का करेक्शन यहाँ पर देखने को मिल सकता है। हाइक है दोस्तों पच्चीस हज़ार तक, तो यहाँ भी तीन हज़ार का करेक्शन यहाँ पे भी हो भी जाता है तो आपके सात आठ हज़ार का जो प्रॉफिट है वो कहीं नहीं जाता हुआ मुझे दिख रहा है दोस्तों। पी जो है, पी लगभग फिफ्टी टू रुपीज़ का है यहाँ पे, डिविडेंड ग्यारह सौ परसेंट का देते हुए बुक वैल्यू मेंटेन किया हुआ है तीन हज़ार पाँच सौ पचासी पे और ईपीएस देखेंगे तो दोस्तों साढ़े चार सौ का ईपीएस है। फेस वैल्यू शेयर का दस रुपया है, इन फ्यूचर अगर चाहे तो शेयर स्प्लिट भी हो सकता है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो फिलहाल इन लोगों ने सेल का आ, बात की हुई है सेल करने की, बट मैं चाहता हूँ कि आप होल्ड करें, अगर भी बाय ना करें, क्योंकि मार्केट में करेक्शन एक्सपेक्टेड है और ऐसे टाइम पे बड़े शेयर्स में हाथ नहीं डालना चाहिए। जैसे ही करेक्शन आपको होवे, करेक्शन में आपको ये सारे शेयर्स उठा लेने चाहिए ताकि आने वाले टाइम में आपको अच्छे से अच्छा रिटर्न ये दे सके। देखिए दो बीस की बात करेंगे तो डेढ़ हज़ार करोड़ का ऑलरेडी कंपनी प्रॉफिट कमा चुकी है, जो पिछले चार साल से काफ़ी ज़्यादा है। तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी बनते हुए आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी जो है वो क्रिएट हो रही है। आगे चल के बात करते हैं दोस्तों चौथे शेयर में, वो है हनीवेल ऑटोमेशन। ये कंपनी जो है दोस्तों बहुत ही बेहतरीन कंपनी है। ये फॉर्चून 500 वाली जो फॉर्चून 100 की लिस्ट है उसमें आती है कंपनी, जो aircraft building, manufacturing plants, chains, workers सबको कनेक्शंस के लिए स्मार्टर वर्ल्ड बना रही है। यानी ये एक सिस्टम की ऑटोमेशन और आईटी रिलेटेड कंपनी ये है जो बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में काम करती है। अब इसके बारे में अगर बात करेंगे दोस्तों तो वहां पर भी मैं लेके चलूंगा आपको। देखिए अट्ठाईस हज़ार का एक शेयर, यानी पकड़ के चलिए अट्ठाईस हज़ार नौ सौ यानी उनतीस हज़ार का एक शेयर है दोस्तों। बहुत अच्छे डिप के साथ ये कंपनी ऊपर ही है। बीस हज़ार यानी नौ हज़ार का ऑलरेडी कंपनी ने रिकवरी दे चुकी है आपको। ठीक है, तीन इकतीस हज़ार जाके वापस से कंपनी नीचे जा रही है, यानी कहीं ना कहीं कंपनी करेक्शन की तरफ जा रही है। यहाँ पे चालीस हज़ार की ये कंपनी है दोस्तों, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी बनते हुए यहाँ पे देखिए इक्यावन रुपए का इसका पी है, जबकि इंडस्ट्री पी फोर्टी टू है, दो हज़ार चार सौ का बुक वैल्यू है। ईपीएस सबसे ज़्यादा साढ़े पाँच सौ रुपये का यहाँ पे ईपीएस है दोस्तों। और जैसे बात कर रहे थे कि हंड्रेड परसेंट बाइंग यहाँ पे दिखाई दे रहा है, पर मैं फिर भी आपको बोल रहा हूँ कि वेट करें, अभी टाइम नहीं है इसको बाई करने का, कि आप वेट करें। मैं कहूँगा इसको आपको जितना नीचे हो सके उतना नीचे इसको बाय करना है। इसकी इनकम भी फाइनेंशियल्स भी देखेंगे दोस्तों एनुअली की, तो आप देखो चार सौ इक्यानवे यानी फिर से वो कंपनी ने सबसे ज़्यादा पैसे इसी साल में कमाए हुए हैं।
तो यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी फिर से बन रही है कि भाई डिप के बाद, एक करेक्शन के बाद पैसे सेफ भी रखने हैं और आपको अगर पैसे भी कमानी है दोस्तों तो ये शेयर बहुत ही बढ़िया शेयर साबित हो सकता है। अब बात करेंगे M3 की, जो कि मेरा पाँच नंबर का शेयर है दोस्तों। ये basically health care related share है, काफ़ी सारे अप्लायंसेस और इक्विपमेंट्स बनाने वाली कंपनी है जो बेसिकली हॉस्पिटल्स या लेबोरेटरीज में यूज होते हैं। अब इसके बारे में जब बात करेंगे दोस्तों तो वही देखेंगे इसका स्टेटस क्या है। M3 का आज शेयर ट्रेड कर रहा था उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास, जो कि ढाई सौ रुपये ऊपर है। ग्राफ देखेंगे तो आप समझ जाओगे दोस्तों, लो कंपनी ने बनाया था लगभग पंद्रह हज़ार सात सौ का, और जो अभी उन्नीस बीस हज़ार के आसपास कंपनी धीरे धीरे बढ़ते हुई। कंपनी का हाइक देखोगे तो ईयर हाई पच्चीस हज़ार के आसपास है, तो यहाँ पे भी साढ़े चार पाँच हज़ार की अपॉर्चुनिटी दिख रही है। बट मैं आपको बोल रहा हूँ कि इसको थोड़ा नीचे आ जाने दीजिए। नीचे आने के बाद एक दो हज़ार तीन हज़ार भी अगर नीचे आ जाता है तो इसको बाय कर लेना है, क्योंकि ये शेयर आगे जाके बहुत बड़ा रिटर्न दे सकता है। यहाँ पे अगर पी देखोगे तो पी अच्छा खासा महँगा है कंपनी का, सौ का पी है, जबकि इंडस्ट्री पी ट्वेंटी एट ही है। बुक वैल्यू भी ठीक है, एक हज़ार आठ सौ के आसपास है, लेकिन यहाँ पे आप देखो तो ईपीएस दो सौ के आसपास दिखाई दे रहा है। फेस वैल्यू इसकी भी दस रुपये है, तो स्प्लिटिंग की अपॉर्चुनिटी यहाँ पे हमेशा बनती रहेगी। बात करेंगे इसके एनुअल बिजनेस का, तो देखिए दोस्तों 322 करोड़ का ऑलरेडी प्रॉफिट में कंपनी है, तो रेगुलर सिस्टम पे चल रही है, कुछ अलग से निकल के नहीं आ रहा है, बट कंपनी ने अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पे बना चुकी है। तो मैं आपको मैं क्यों सजेस्ट कर रहा हूँ, पहले तो ये इतनी बड़ी बड़ी कंपनी है जहाँ पे अगर आप शेयर खरीद देते हो तो आपके पाँच से लेके आठ से लेकर दस पंद्रह हजार तक के प्रॉफिट ऑलरेडी कंफर्म हो जाते हैं। इसके मेरे पास पाँच कारण है दोस्तों जो इसके लिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि ये आपको क्यों करना है। रीजंस दोस्तों पहला ये है कि देखिए ये एक तो एक तो मार्केट लीडर है या फिर मार्केट लीडर के सेकंड में आते हैं, यानी सेकंड मार्केट लीडर आप बोल सकते हो इसको, फॉलो अप लीडर। ये कंपनीज जो होती है ना दोस्तों, ये बहुत ब्रांड इसके ट्रस्टवर्दी होते हैं, इनकी लीडरशिप अच्छी होती है, तभी तो जाकर के कंपनी उतने जगह पर पहुँची है। इन्होंने अभी तक स्प्लिट नहीं किए हुए अपने शेयर, तो अपॉर्चुनिटी एक बनती है कि शायद फ्यूचर में यहाँ पे स्प्लिट हो जाए तो आपको अच्छे खासे रिटर्न्स मिल सकते हैं। अभी जो क्रश में बोलो या करेक्शन में बोलो, ये शेयर्स आपको काफ़ी कम प्राइस पे अवेलेबल है, जबकि हमें कोई भी हम लोग हिम्मत नहीं कर पाते हैं पच्चीस हज़ार तीस हज़ार के शेयर खरीदने की। हम लोग मुश्किल से डबल नंबर लेने के लिए ट्राई करते हैं और बहुत ज़्यादा मार्केट में ऐसे बहुत लोग हैं जो पेनी शेयर में यानी सिंगल डिजिट में खेलना पसंद करते हैं। मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों पाँच डिजिट वाले शेयर की, जिनको लेने के लिए शेयर का कलेजा चाहिए होता है। और दोस्तों एक बात रखिएगा, जब शेर शिकार करता है तो बहुत बड़ा शिकार करता है, शेर छोटे शिकार नहीं करता कभी। तो यही है चीज़ है, सिंपल से समझने वाली बात यही है कि अगर बड़ा प्रॉफिट चाहिए तो बड़े शेयर पे जाओ। अभी मैं क्यों बोल रहा हूँ यहाँ पे बड़े शेयर पे जाओ, देखिए, इसमें क्विक रिकवरी होती है। जैसे आपने देखा कि हर शेयर अभी भाग रहा है, आठ आठ नौ नौ हज़ार की रिकवरी ऑलरेडी हो चुकी है। ये जो शेयर्स होते हैं ना दोस्तों, ये बेसिकली जब करेक्शन खत्म हो जाता है तो इनको, इनमें एक रेस लग जाती है अपने आप को रिकवर करने की, अपने पोजीशन पे जाके बैठ जाने की। तो यहाँ पे क्विक रिकवरी आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे पैसे कमा के जो है, जो हमेशा आप जिसमें डील कर रहे हो तो वहाँ पे जाकर के आप वापस से ये प्रॉफिट बुक करके वहाँ पे जाके पैसे डाल के वहाँ पे से भी ट्रेड कर सकते हो। तो यहाँ पे एक डबल अपॉर्चुनिटी वाला सिस्टम बनता है। ये शेयर्स जो होते हैं दोस्तों फंडामेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं, तभी तो इतने अच्छे प्राइस पे ट्रेड कर रहे हैं। फंडामेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होने का बेनिफिट क्या होता है कि आपके शेयर्स को कोई टेंशन नहीं है, आपका पैसा डूबेगा नहीं या कंपनी बंद नहीं पड़ेगी। तो पेनी शेयर से निकलिए दोस्तों, अच्छे अच्छे शेयर में ट्रेड कीजिए, अच्छे अच्छे बिजनेसेस में ट्रेड कीजिए। वॉरेन सर हमेशा बोलते हैं कि शेयर में इन्वेस्टमेंट करो, बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करो। कंपनी फंडामेंटली इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि आपको लॉस है जो देखने को ना मिले। और पूरी तरह से यही पे यही देखने को मिलता है, ये स्टॉक जब भी नीचे आता है तब एक तो करेक्शन होता है या मार्केट क्रश होता है। और अभी हमने दोनों देखने को मिले हुए, करेक्शन हमें एक्सपेक्टेड है, इसलिए बोल रहा हूँ आने वाले टाइम में पैसे बना के रखिएगा ताकि अच्छे अच्छे शेयर्स में आप जो है पैसे डाल के डबल कर पाओ दोस्तों। तो दोस्तों ये था मेरा एक ओपिनियन, ये थे मेरे पास शेयर जिसमें मैंने ऑलरेडी मैंने आपको बोला कि आयशर मोटर और बॉश में मैं ऑलरेडी पैसे डाल चुका हूँ और चार चार पाँच पाँच हज़ार में ऑलरेडी प्रॉफिट कमा करके बैठ चुका हूँ। आने वाले तीन शेयर में बहुत ही जल्दी मैं इन्वेस्टमेंट करूँगा, लेकिन मैं वेट कर रहा हूँ मार्केट के करेक्शन की ताकि मार्केट नीचे आ जाए और मुझे दो दो तीन तीन हज़ार में वहाँ पे भी ये शेयर कम प्राइस पे मिले ताकि मेरा प्रॉफिट बढ़ सके। दोस्तों ये था आज का वीडियो, अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कीजिएगा, क्योंकि हम लोग जो शेयर सजेस्ट कर रहे हैं वो सीरीज आज से चालू हो चुकी है। मैंने ऑलरेडी आपको आज के पाँच शेयर सजेस्ट कर दिए हैं। बहुत ही आने वाले टाइम में और भी शेयर हम लोग सजेस्ट करेंगे तो आपके पैसे डबल टिबल भी कर सकते हैं। तो वेट किस बात का है दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए। और आप भी अगर कोई बड़ा शेयर सोचते हो आपके दिमाग में है तो ज़रूर हमें कमेंट में बताइएगा दोस्तों कि आप कौन सा शेयर लेने के सोच रहे हो इस करेक्शन के बाद। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।